वाटसप हर कुछ दिनों बाद एक नए फीचर लेके आता है उसी परकार वाटसप के नए अपडेट में इस बार दो फीचर नए आने वाले हैं उसमें जो पहला फीचर है उसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूँ दोस्तों जब अभी आप कॉल करते थे किसी भी वाइस कॉल करते थे या वीडियो कॉल करते थे किसी लोगों को वाटसप पे तो उस कॉल करने के दौरान जब आपको कोई दुसरा वेक्ति कॉल करता था तो उस्ट में आपको ये सो नहीं होता था कि कौन सा बंदा आपको कॉल कर रहा है ना आपके पास ये option होता था कि मैं उसके कॉल को उठाऊं या उसके कॉल को काट दू तो दोस्तों WhatsApp के नए update में अब आपके पास ये option आने वाला है कि जब भी आप किसी से voice call कर रहे हैं या video call कर रहे हैं उसमें अगर कोई बंदा आपको call करेगा तो उसका आपको दो options हो करेंगे एदर आप उसके call को उठा लीजिए या उसके call को काट दीजिए इस नए feature के बाद अब लोगों की परेशानिया थोड़ी से हल हो जाएगी कि call करने के दौरान ये पता नहीं होता था कि किसने मुझे call किया किसने नहीं उसके बाद जो दूसरा update है वो update है कि आपको पहले ये आपके पास कोई privacy नहीं होती थी सबसे पहले आप setting पे जाएए उसके बाद account पे जाएए privacy में जाएए groups पे जाएए groups पे जाने के बाद आपको वहाँ पे तीन option मिलेंगे everyone, my contact, my contact accept ठीक है यानि कि everyone यानि कि कोई भी लोग आपको उस group में add कर सकता है दूसरा है कि my contacts यानि कि आप जिसके number आप अपने mobile में save की है वो आपको add कर सकता है और दूसरा है कि my contacts accept यानि कि मेरा पूरा contact save कर सकता है चुनिन दे लोगों को छोड़कर दोस्तों आसा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा ऐसे वीडियो पाने के आप हमेरे चाल को सब्सक्राइब करें